देखो इस टाइप का क्वेश्चन सबको कैसे बनाएंगे बोलो। बोले बोले थे ना, क्षमता जब भी दोनों का समय दिया रहेगा या दोनों का क्षमता दिया रहेगा तो हम लोग कौन सा टाइप, कौन सा टाइप में बनाएंगे? टाइम एंड वर्क, या फिर समय का उल्टा क्षमता, क्षमता का उल्टा समय, टाइम एंड वर्क तरीका ना हम लोग का। जैसे ये तरीका, चाल का उल्टा समय, इसी को हम लाइन मेथड बोलते हैं, ठीक है। टाइम एंड वर्क में ऐसे पढ़े हो गया। चाल का उल्टा क्या होता है? समय। अगर चाल हम लोग का यहाँ पर जब गया जाने में ना, जाने में चा, चाल उसका कितना था? 50 किलोमीटर प्रति घंटा। आने में चाल कितना था? 45 किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये चाल का ठीक उल्टा में क्या होगा? अगर ये 50 45 है तो उसका उल्टा कितना? 45 50। 5 से काटेंगे 5 9 45, 5 से काटेंगे, क्या समय का अनुपात इसका 9 होगा और इसका 10। ये क्या जाने में और ये आने में, यहाँ 9 समय लग रहा है, यहाँ 10 समय लगा, 9 और 10 समय लगा ना। और किताब में क्या बोल रहा है, यहाँ पर 1 घंटा अधिक लगता है, 1 घंटा, हाँ चलो 1 घंटा अधिक या कम, 1 घंटा अधिक या कम। यहाँ पर 9 या 10, यहाँ पर कितने का अंतर है? एक, एक के बराबर 1 घंटा। तो यहाँ से किसी एक का निकाल दो, 9 का भी निकाल सकते हो, 10 का भी निकाल सकते हो। तो इसका समय 9 के बराबर करो या 10 के बराबर, जैसे आप 9 के बराबर किए तो कितना होगा? 9 घंटा आएगा। इस 9 के बराबर कितना आया? 9 घंटा। तो दूरी क्या होगा? चाल गुना समय, 9 पाँच चार सौ पचास किलोमीटर। से शहर जा रहा, देखो रमन का घर मान के चलिए घर यहाँ है तो उसका शहर होगा, ये घर से कहाँ जाता है? शहर जाता है, और तथा वहां से क्या करता है? वापिस आता है। घर से शहर किस चाल से जाता है? 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है, 50 किलोमीटर प्रति घंटा जाता है। और वापिस किस चाल से आता है? 45 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से आता है। देखो इधर 50 किलोमीटर चाल से गया, उधर पचास, पैंतालीस किलोमीटर चाल से है ना। तो समय किसमें कम लगेगा और किसमें ज्यादा लगेगा बता दो। थोड़ा पहले कॉन्सेप्ट बताए थे ना, अगर यहाँ चाल क्या है ज्यादा है, 50 से मतलब ज्यादा है ना, तो समय यहाँ क्या होगा? कम, और यहाँ पर समय क्या होगा? ज्यादा। ये दूरी कितना मानेंगे? मान लिया दूरी एक्स, तो उसमें समय क्या बोल रहा है कि उसमें समय क्या होता है? 1 घंटा कम लगता है ना, जो आने से जो जाने, जाने में समय क्या कम लगेगा ना। तो यहां पर देखो समय, समय बराबर क्या होता है? दूरी बटा चाल। अब देखो दूरी कितना दूरी है? एक्स दूरी। एक्स दूरी को किस चाल से गया? 45 लेंगे या 50 लेंगे पहले? देखो बहुत जन पहले 50 कर देता तो माइनस में आ जाता, फिर घबरा जाएगा। अगर 45 चाल है तो ज्यादा समय लगेगा ना, तो बड़ा वाला को आगे रखोगे ना। तो एक्स दूरी को किस चाल से गया? 45 चाल से, और आया कितना? वही एक्स दूरी को किस चाल से आया? 45। दोनों में कितने का अंतर हुआ? ये 45 नहीं, 50, 50 से गया ना। यहां पर एक्स दूरी को 45 चाल से और यहां एक्स दूरी को 50 चाल से। तो इसमें क्या बोल रहा है? इसमें एक घंटा, एक घंटा कम लगा ना, इसमें एक घंटा अधिक लगा, इसमें एक घंटा कम। तो इससे अगर इसको घटा देंगे तो क्या एक घंटा आएगा ये?
पैंतालीस पचास एलसीएम बोलो, पैंतालीस पचास का अगर जो गुणनखंड करोगे तो कितना आएगा? नहीं सकोगे तुम लोग, हम समझ गए। नब्बे, नब्बे पैंतालीस में पचास नब्बे से कटता है। अगर ये पाँच है तो नौ है, दस है, नौ दस है नब्बे, और नब्बे गुना पाँच नहीं होगा। नब्बे गुना पाँच कितना होता है? चार सौ पचास। पैंतालीस कितना बार में कट रहा? दस, ये दस एक्स हुआ। पचास कितना से कट रहा? नौ, ये जाके नौ एक्स, यानी ten x minus nine x बराबर वन। एक्स का मान किलोमीटर आंसर। दो साइकिल सवार बोला ना, दो साइकिल सवार, अगर दो साइकिल सवार हम मान लेते ए और बी, उनका जो चाल कितना है, एक का चाल कितना है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरे का चाल कितना है सोलह किलोमीटर प्रति घंटा, तो चाल का उल्टा क्या होगा? समय। अब इसमें पंद्रह चाल है, इसमें सोलह चाल है, तो समय कितना लगेगा? सोलह और पंद्रह। यहाँ एक सवार से दूसरे सवार कितना समय अधिक ले रहा बोल रहा? हाँ, सोलह मिनट अधिक ले रहा। देखो ये यहाँ पर पंद्रह ले रहा था और ये सोलह, कितना अधिक ले रहा? एक अधिक ले रहा, तो एक के बराबर कितना, किताब में कितना दिया? सोलह मिनट। एक के बराबर सोलह मिनट दिया ना, तो इस पंद्रह के बराबर निकाल दो, तो पंद्रह के बराबर पंद्रह छक नब्बे, पंद्रह और नौ चौबीस, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस क्या मिनट ना, दो सौ चालीस मिनट ना। अग-, अगर दो सौ चालीस मिनट दिया है तो घंटे में चेंज करेंगे तो कितना होगा? अगर दो सौ चालीस मिनट है ना तो मिनट को घंटे में चेंज करेंगे तो एक घंटा में साठ मिनट, दो सौ चालीस घंटा में कितना मिनट होगा? गधा जैसे बात करते हैं, चार घंटा। अगर यहां पर चार घंटा लगा और चाल कितना है सोलह, तो दूरी क्या होगा? चाल गुना समय, सोलह चौके चौसठ किलोमीटर आंसर। नहीं आया? यहां पर दो ठो दिया है ना, एक जन का क्या दिया, वास्त-, एक व्यक्ति क्या बोल रहा है अपनी वास्तविक चाल का पांच बटा छह चाल, क्या बोल रहा है फ्रैक्शन पांच बटा छह चाल। देखो वास्तविक चाल, वास्तविक, वास्तविक ना, और क्या होगा नया चाल होगा, वास्तविक चाल और नया चाल ले लो। अगर चाल हम यहां पर माने, चाल कितना होगा देखो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, एक व्यक्ति अपनी वास्तविक चाल का पाँच बटा छः चाल, तो आपको तो चाल मानना होगा, तो क्या चाल मानोगे? पाँच बटा छः बोला है तो आपको वास्तविक चाल क्या मानना है बोलो। देखो पाँच बटा छः बोला है तो हम क्या मानेंगे, छः मान लेंगे। अगर वास्तविक चाल अगर छः मान लिए तो छः का पाँच बटा छः यानी पाँच, छः का पाँच बटा छः करेंगे तो पाँच ही हो जाएगा ना, तो पाँच क्या हो जाएगा, नया चाल। अब वास्तविक चाल छः हुआ, नया चाल कितना हुआ, पाँच। अब ठीक चाल का उल्टा क्या होगा, चाल का उल्टा समय। अब इसमें छः चाल है, इसमें पाँच चाल है, तो समय क्या लगेगा इसमें, पाँच और छः। देखो इसमें पाँच समय लगा और इसमें छः समय लगा, और किताब में क्या बोल रहा है, देखो जो वास्तविक चाल से नया चाल से दस मिनट क्या होता है देरी। देखो वास्तविक चाल से उसे कितना समय लग रहा था, पाँच, और नया चाल से उसे कितना समय लगा, छः। कितना अधिक लगा यहाँ से, एक मिनट अधिक लगा, एक मिनट अधिक लगा, लेकिन किताब में आपको कितना मिनट अधिक बोल रहा, दस मिनट अधिक, यानी एक के बराबर दस। तो हमको कौन सा चीज चाहिए, देखिए जो चीज चाहिए, वास्तविक समय चाहिए या नया समय चाहिए? वास्तविक समय। वास्तविक समय यहां पर कितना है, पांच, पांच दस है पचास मिनट। अगर नया में कितना समय लगेगा बोलेगा तो नया में छह लग रहा ना, छह गुना दस, साठ समय। इजी है ना। व्यक्ति अपनी सामान्य चाल का तीन बटा चार चाल, चाल से ना, देखो एक सामान्य बोला है, यहाँ पर सामान्य ले लो और नया ले लो, तीन बटा चार बोला है तो सामान्य चाल हम कितना मानेंगे, यहाँ पर चाल ना, देखो चाल कितना मानेंगे, चार। अगर चार यहाँ पर चाल सामान्य चाल चार माने हैं तो चार का तीन बटा चार यानी कितना होगा, तीन होगा। अब चार और तीन है चाल, तो चाल का उल्टा क्या होता है, समय, यानी ये क्या हो जाएगा, तीन और चार। अब सामान्य में समय उसको कितना लग रहा, तीन, और नया में समय कितना लग रहा, चार। और किताब में क्या बोल रहा, वास्तविक, वास्तविक समय और नया, वास्तविक चाल से जो चलता है और नया में जो चलता है दोनों में अंतर कितने समय का दिया है, बीस मिनट का देरी होता है, बीस मिनट का अंतर है ना, यहाँ तीन हो रहा है, यहाँ चार हो रहा है, वहां पर बीस मिनट का अंतर, यहाँ पर कितने का अंतर है, एक, एक के बराबर बीस। तो आपको कौन सा समय निकालना है, सामान्य समय। सामान्य समय कितना है, तीन, तो तीन के बराबर कितना, बीस दिया साठ मिनट। समझ में आया? ये सबसे बेस्ट है आपके लिए। भोजन क्या आपको एक समान के बताएगा, तो एक समान के अगर हम बनाएंगे तो क्या उसमें आपको पहले किसको बराबर करेंगे, आपको सोचना होगा। जैसे वहां पर किसको बराबर करेंगे प्लस फॉर्मूला में बैठा हो, यहाँ पर कोई फॉर्मूला नहीं, चाल का उल्टा क्या, समय। अब जो चीज चाहिए वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। अब नया चाल बोलेगा तो नया चार के बराबर रख देंगे, सामान्य नया, नया समय बोलेगा तो चार, और सामान्य समय बोलेगा तो तीन। अब दूरी बोलेगा तो यहाँ पर समय आ जाएगा, यहाँ चाल दिए रहेगा, चाल गुना समय भी हो जाएगा। समझ में आया?
यदि एक कार कितना आ, कुछ कोई निश्चित दूरी को जाता ना, क्वेश्चन में क्या बोल रहा, यदि एक कार कोई निश्चित दूरी को, कोई निश्चित दूरी पता नहीं हमको, क्या कोई कुछ दूरी को जा रहा है, ठीक है। अब उसको कितने घंटा लगता बोल रहा, चार पूर्णांक एक बटा दो, मतलब साढ़े चार घंटा लगता है। अब वो अगर उसका गति बढ़ा दिया, जैसे हम कहानी बताए थे आपको कि अगर चाल बढ़ेगा तो समय क्या होगा, कम लगेगा। अगर हम यहाँ पर देखेंगे दो दो मान लेते ए और बी, देखो आप जो लिखने का डिपेंड रहता है, ए बी मानोगे ये पहले वाला मान लो और ये ना। अब जो लिखोगे जो लिखोगे कम कम जो लिखोगे तो हम जैसे क्या करते हैं ए और बी मान लेते हैं, पहले का समय और अभी का समय हो जाएगा, मतलब जाने वाला और आने वाला। भोजन यहाँ पर लिखोगे जाने वाला या आने वाला, जाने वाला लिखने में ज़्यादा टाइम लगेगा, आने वाला लिखने में थोड़ा टाइम लगेगा ना, तो हम इसको ए और बी कर देंगे, तो जाने वाला इधर से हो जाएगा। अब देखो जाने में उसको समय क्या लग रहा था, जैसे इससे पहले वाला क्वेश्चन सब में चाल दिया हुआ था, अभी मैं क्या दिया, समय। अब जाने में समय उसको क्या लग रहा था, साढ़े चार घंटा, चार पॉइंट पाँच घंटा। अब उसका चाल क्या किया, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया, तो इसमें उसको कितना अब बढ़ा दिया तो उसको कम समय लगा ना, कितना समय लगा, आधा घंटा कम लगा। जो चार पॉइंट पाँच घंटा लग रहा था वहां पर कितना लगा, चार घंटा लगा। पॉइंट हटा दिए जीरो, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच नौ पैंतालीस। क्या ये समय का अनुपात आठ अनुपात नौ है? अब इसका समय जाने में नौ समय लग रहा और आने में आठ समय लग रहा, तो समय का उल्टा क्या होगा, जैसे चाल का उल्टा समय, तो समय का उल्टा चाल भी तो होगा ना, यानी समय का उल्टा क्या हो जाएगा यहाँ पर, चाल। अब ये नौ और आठ अगर इनका समय का अनुपात है तो चाल का अनुपात कितना हो जाएगा, आठ और नौ। अब देखो पहले का चाल कितना था आठ, और अभी का चाल कितना हो गया नौ, और वो अपना चाल कितना किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ाया था, पांच किलोमीटर बढ़ाया था, और यहां पर कितना बढ़ रहा, एक, एक के बराबर पांच किलोमीटर प्रति घंटा ना, एक के बराबर पांच किलोमीटर प्रति घंटा। तो कौन सा समय, कौन सा चाल निकालना है, पहले वाला चाल, पहले वाला चाल यही ना, या धीमा चाल बोला ना, धीमा चाल मतलब कम वाला, यानी आठ बराबर आठ बराबर आठ पंचे चालीस, ये चाल है तो किलोमीटर प्रति घंटा। समझ में आया? इतना इजी कोई नहीं बताएगा तुम लोग को, कुछ भी दिमाग नहीं लगाना यहाँ पर। अब इसी क्वेश्चन को एक्स मान के बनाओगे तो आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, किस चाल से गया था, किस में आया था। ऐसे एक्स मान के जानते हैं, देखो तुम लोगों को बता देते हैं, ठीक है। अगर ये एक निश्चित दूरी था, कोई एक निश्चित दूरी को हम क्या मानेंगे, कोई एक निश्चित दूरी होगा ना, हम मान लेते डी। अब देखो इधर से जाता है और उधर से क्या होता है, आता है, इसी दूरी को जा रहा और इसी दूरी को आ रहा, मतलब दूरी क्या होगा, सेम होगा। तो दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, दूरी बराबर, दूरी बराबर चाल गुना समय। अब देखो इसका चाल क्या था, इधर से जाने के टाइम चाल क्या था पता है हमको, नहीं पता। हम चाल कितना मान लिए, एक्स। आने के टाइम चाल क्या किया, वो पांच किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया, मतलब इसका चाल कितना हो गया, एक्स प्लस फाइव। अब देखो दूरी बराबर क्या बोले, चाल गुना समय। इसका चाल कितना है, इधर से जाने के टाइम एक्स चाल है, समय कितना लग रहा, साढ़े चार घंटा लग रहा था, साढ़े चार घंटा बोल रहा था ना, चार पूर्णांक एक बटा दो, मतलब चार दूना आठ एक नौ बटा दो। अब ये चार गुना समय ये क्या हुआ, दूरी हुआ। अब उधर से आने के समय किस चाल से आया, x plus five, x plus five चाल से आया। अब कितना कितना समय लगा, आधा घंटा कम लगा। यहाँ साढ़े चार घंटा लगा था, यहाँ आधा घंटा कम लगा, मतलब कितना लगेगा, चार घंटा लगेगा, चार घंटा लगेगा ना। अब देखो ये नौ बटा दो यानी नाइन एक्स बाई टू, चार से गुना हुआ फोर एक्स, चार पचे बीस, ये देखो दो जाके गुना होगा, चार दूना आठ, नौ एक्स में चार एक्स, एक्स हो जाएगा ना, नौ एक्स चार दूना आठ ना, नौ में आठ घट जाएगा, और इधर बीस दूना चालीस, एक्स का मान कितना आया चालीस, मतलब इसका चाल आया चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। अभी भी देखो आंसर नहीं आया, आपको क्या बोला था, चाल निकालने बोला था ना, वो चाल तो आंसर आ गया, धीमी गति ना, तो फिर उसको देख लोगे तो ये अगर इसका चाल चालीस आया है और इसमें चार प्लस पाँच पैंतालीस हो रहा, तो ये धीमी गति वाला कौन सा होगा, चालीस होगा। समझ में आया? देखो ये अच्छा है, ये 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 वाला वाह। का अनुपात कितना है, तीन अनुपात चार। ए तथा बी के चालों का अनुपात कितना है, तीन अनुपात चार ना, ए और बी, ए का चाल कितना है तीन और बी का चाल कितना है चार। अब ये चाल हुआ तो चाल का उल्टा क्या होगा, समय। अब समय कितना हो जाएगा, ये तीन चार है तो इसका समय क्या हो जाएगा, चार और तीन। बी ने कोई निश्चित दूरी को कितने घंटे में तय किया, कितने मिनट में तय किया, चौबीस मिनट में। अब देखो बी का समय कितना लग रहा, तीन समय लग रहा, मतलब तीन के बराबर चौबीस। तो ए का समय, ए यानी चार, चार के बराबर कितना, तीन अठे चौबीस, आठ चौके बत्तीस मिनट। समझ में आया? एक रेलगाड़ी चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलकर अपने गंतव्य स्थान पर पहुंचती ना। एक रेलगाड़ी हम क्या मान लेते हैं, ए, ये किस चाल से जाता है, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, ये चाल है उसका। यदि बोल रहा वो उसकी औसत गति कितना होता, पैंतीस होता बोल रहा, यदि उसका चाल चालीस ना होके कितना होता, पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा होता। अगर पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा उसका चाल होता तो ये ये तो चाल हो गया, तो चाल का उल्टा क्या हो जाएगा, समय। यानी यहां पर पैंतीस होगा, यहां पर चालीस, पांच से काटेंगे, पांच सात पैंतीस, पांच आठे चालीस, सात अनुपात आठ, मतलब उनका जो समय का अनुपात कितना हुआ, सात अनुपात आठ। अब यहां से वो बोल रहा था कि पंद्रह मिनट उसको क्या ज्यादा लगता, पहले चालीस चाल था ना, पैंतीस कर दिया, मतलब उसका चाल क्या हो गया, कम हो गया, तो उसको बोला पंद्रह मिनट ज्यादा लगता। और यहाँ पर कितना ज्यादा लग रहा, एक, एक के बराबर पंद्रह मिनट, तो आठ के बराबर निकाल दो, पंद्रह आठे एक सौ बीस मिनट। एक सौ बीस मिनट का मतलब क्या होता है, दो घंटा। अब इसमें अगर दो, दो घंटे का समय लग रहा और चाल कितना है पैंतीस, तो दूरी कितना होगा, देखो चाल गुना समय बराबर क्या होता है, दूरी। अगर पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा चाल है, उसको दो घंटा लग रहा, तो दूरी क्या हो जाएगा, पैंतीस दूना सत्तर किलोमीटर। अब देखो सात के बराबर भी निकालोगे तो होगा, लेकिन चालीस से गुना करना पड़ेगा। अब सात के बराबर निकालेंगे तो मतलब घंटे में नहीं आ रहा ना, तो, तो फिर गुना में थोड़ा कंफ्यूजन होगा ना, इसलिए क्या करो, बी के बराबर निकालो। क्या बोल रहा है, एक कार किसी दूरी को दस घंटे में तय करती ना, एक कार कोई एक दूरी है, ये टोटल दूरी है, इसको कितने घंटे में तय करती है, वहां दस घंटे में तय करती है। बोल रहा है इसमें से आधी दूरी, आधी दूरी को किस चाल से गया, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, और जो आधा दूरी को किस चाल से गया, साठ। अगर ये आधा दूरी आधा दूरी मतलब एक्स दूरी एक्स दूरी ये है ना, मतलब ये एक्स दूरी आधा आधा बांटेंगे तो मतलब इसी दूरी को गया और इसी दूरी को आया, सेम क्वेश्चन हम लोग का हो गया, एक ही दूरी वाला क्वेश्चन आ गया ना। तो हम लोग का जो चाल का उल्टा क्या हो जाएगा, समय। अब पहले किस चाल से जा रहा था, चालीस चाल से जा रहा था, अब बाद में किस चाल से गया, साठ चाल से। तो चाल का उल्टा क्या हो जाएगा हम लोग का, यहाँ पर इधर ले लो छः और चार, ये क्या होगा, समय। अब दो से काटेंगे, दो दूना चार, दो तिया छः। देखो यहाँ दो अनुपात कितना आया, तीन, मतलब यहाँ दो समय लग रहा है, यहाँ तीन, और टोटल कितना समय लग रहा, दस घंटा लग रहा, यानी दो और तीन कितना, पाँच, पाँच के बराबर दस घंटा। तो दो के बराबर कितना होगा और तीन के बराबर कितना होगा, निकल जाएगा ना। तो देखो दो दूना चार घंटा, फिर दो तिया छः घंटा। देखो चालीस चाल से चला कितना घंटा चला, देखो जा चालीस चाल से वहां छः घंटा चला ना, तो यहाँ पर दूरी कितना हो जाएगा, चालीस गुना छः दो सौ चालीस। अब यहाँ पर साठ चाल से चला था, कितना घंटा चला, चार घंटा, साठ गुना चार दो सौ टोटल चार सौ अस्सी किलोमीटर। अगर एक पहाड़ी में जाता है आता है, क्वेश्चन अगर पढ़ते जाओगे तो क्वेश्चन टाइम तो खाएगा ही ना। अगर एग्जामिनर एग्जाम में अगर दस दस सेकंड पंद्रह पंद्रह सेकंड में बनाओगे, पाँच पाँच सेकंड दो दो सेकंड में बनाओगे तब ना। अगर एक पहाड़ी जाता है और आता है, बोल रहा है पहाड़ी में जाता है और आता है, अब चाल क्या है, ए और बी। चाल बोल रहा था साढ़े चार था, अब चाल क्या हो गया, तीन। अब देखो ये भी हम क्वेश्चन नहीं पढ़ेंगे कि किधर से गया किधर से आया, बिना पढ़े भी बता देंगे आपको। देखो चाल है ये, तो यहाँ पर क्या होगा, समय, ये फोर पॉइंट फाइव तो कट जाएगा ना, तो चलो ये इधर नहीं काटते हैं, फोर पॉइंट फाइव और थ्री था तो इधर कर देंगे तो क्या होगा, थ्री और ये फोर पॉइंट फाइव, पॉइंट हटा दिए दस, पंद्रह दूना तीस, पंद्रह दिया पैंतालीस। अब देखो दो घंटा लगा और तीन घंटा लगा, और टोटल कितना लगा था बोल रहा पहाड़ी में चढ़ा और आया उसे कितना घंटा लगा, पांच घंटा। अब पांच के बराबर पांच होगा तो दो के बराबर दो और तीन के बराबर तीन ही ना होगा, इसको भी निकालेंगे क्या, पांच के बराबर पांच, दो के बराबर कितना और तीन के बराबर कितना, पांच से कटा दो घंटा तीन घंटा आया। अब ये तीन आया तो तीन दिया नौ किलोमीटर। दूरी पूछा था ना, पहाड़ी कितनी दूरी पर है। अब ये फोर पॉइंट फोर पॉइंट फाइव को भी गुना करोगे तो फोर पॉइंट फाइव गुना दो वही नौ किलोमीटर ही आएगा।
नहीं समझ में आया? क्या बोल रहा है? एक साइकिल सवार को ना साइकिल साइकिल से जाने और स्कूटर से आने, देखो किसमें जा रहा है, साइकिल से जा रहा है और स्कूटर से आ रहा है। देखो साइकिल से जा रहा है, स्कूटर से आ रहा है, तो एक तरफ साइकिल और एक तरफ क्या स्कूटर, मतलब दोनों में उसे कितना समय लगता है? छह घंटा तीस मिनट का समय लगता है। कितना लगा? छह घंटा तीस मिनट। अब बोल रहा दोनों तरफ साइकिल से, मतलब साइकिल से जाने और साइकिल से आएगा, मतलब दोनों तरफ साइकिल से जब जाएगा उसे कितना समय लगेगा? देखो साइकिल से गया और साइकिल से आया, दोनों तरफ साइकिल से उसे दो घंटा दस मिनट अधिक लगते। देखो छह घंटा तीस मिनट साइकिल और स्कूटर से लग रहा था, और यहाँ पर क्या दो घंटा दस मिनट दोनों तरफ साइकिल से हुआ तो स्कूटर में जल्दी आ जाएगा ना, तो दो घंटा दस मिनट अधिक लगा, मतलब छः और दो आठ घंटा चालीस मिनट। देखो दोनों तरफ साइकिल से आठ घंटा चालीस मिनट लग रहा, तो सिर्फ एक तरफ साइकिल से कितना लगेगा? सिर्फ एक तरफ साइकिल से बोल रहे हैं। देखो दो दोनों तरफ आना जाना किया तो आठ घंटा चालीस मिनट लगा, तो एक तरफ सिर्फ जाना है, जैसे आप ट्यूशन से आते हो जाते हो तो दस दस बीस मिनट लगता है। अब बोलोगे खाली आने का, देखो तो आने का कितना होगा, सिर्फ बीस दस मिनट लगेगा ना, तो इसका आधा आठ घंटे का आधा चार घंटा, और बीस मिनट का आधा चालीस मिनट का आधा बीस। ये एक तरफ साइकिल से कितना हुआ, चार घंटा बीस मिनट। अब देखो साइकिल और स्कूटर मिला के कितना था, छह घंटा तीस मिनट। अब उसमें से साइकिल अकेले कितना लग रहा, चार घंटा बीस मिनट, तो खाली स्कूटर को कितना लगेगा, छह घंटा तीस में चार घंटा बीस घटा देंगे, मतलब दो घंटा दस मिनट लगा। अगर दो घंटा दस मिनट स्कूटर में एक तरफ से लगा, तो क्वेश्चन में क्या बोला, स्कूटर से जाना है और स्कूटर से आना है, तो कितना समय लगेगा, मतलब स्कूटर से जाएगा और स्कूटर से आएगा तो दो घंटा, उसका भी दो गुना हो जाएगा, चार घंटा बीस मिनट। कैसे बनाए थे? एक व्यक्ति को पैदल चलकर जाने, देखो पैदल जा रहा और आ रहा किससे, घुड़सवारी, घुड़सवारी हॉर्स राइडिंग करती है, ठीक है। अपना लिखने का नाम जो मन का लिख लो, ए बी लिख लो, सी लिख लो, ठीक है। पैदल जाता है, घुड़सवारी से आता है, तो टोटल कितना समय लगता है,
चार घंटा तीस मिनट।
चार घंटे तीस मिनट का समय लगता है। अब दोनों तरफ पैदल जाएगा, मतलब पैदल जाएगा और आएगा, तो पैदल प्लस पैदल कितना समय लगता है, आठ घंटा बीस मिनट, आठ घंटा बीस मिनट। देखो दोनों तरफ पैदल गया, मतलब पैदल गया और पैदल आया, उसको आठ घंटा बीस मिनट लगा, तो सिर्फ एक तरफ पैदल का बात करेंगे तो क्या होगा, इसका आधा लगेगा, मतलब आठ का आधा चार घंटा, बीस का आधा दस घंटा। अब देखो खाली पैदल में चार घंटा दस मिनट लग रहा, और यहाँ देखो पैदल प्लस घुड़सवारी में चार घंटा तीस मिनट लगा, तो खाली घुड़सवारी में कितना लगेगा, कितना मिनट, बीस मिनट। अब खाली घुड़सवारी मतलब एक तरफ घुड़सवारी का, और एक तरफ जाने और फिर दोबारा वापस भी आएगा ना, एक तरफ जाएगा और एक तरफ आएगा, मतलब दोनों तरफ से जब होगा तो बीस मिनट जाने में और बीस मिनट आने में, मतलब बीस का दो गुना चालीस मिनट। समझ में आया? ठीक है।